हेलो दोस्तों, vertex classes में आपका स्वागत है। पार्ट छः तक हमने बहुविकल्पीय क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया था। अभी हम करने जा रहे हैं अति लघुत्तरीय क्वेश्चन का पहला क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या दे रखा है? संख्या संख्या तीन तीन दो तीन चार पाँच नौ को शब्दों तथा विस्तारित रूप में लिखिए। किस रूप में? विस्तारित रूप में लिखिए। ऐसे क्वेश्चन एग्ज़ाम में आते हैं तो कृपया करके ऐसे क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या करना है। क्वेश्चन में क्लियरली दे रखा है संख्या तीन तीन दो तीन चार पाँच नौ को शब्दों तथा विस्तारित रूप में लिखिए। बोलने में कैसे करते हैं हम? तैंतीस लाख तेईस हज़ार चार सौ उनसठ। इसी चीज़ को हम विस्तार रूप में लिखना है तो कैसे लिखेंगे? तैंतीस लाख को क्या लिख सकते हैं? तीस लाख, तीस लाख प्लस तीन लाख। तैंतीस लाख को ऐसा लिखा जा सकता है, तीस लाख प्लस तीन लाख। इसी तरह से तेईस हज़ार को क्या लिख सकते हैं? बीस हज़ार प्लस तीन हज़ार लिखा जा सकता है तेईस हज़ार को। इसी तरह से चार सौ उनसठ को चार सौ प्लस उनसठ को पचास प्लस नौ लिखा जा सकता है। तो तीस लाख को तीस लाख लिख लीजिए नंबरिंग में, तीस लाख ये हो गया, और तीन लाख ये हो गया, तीन लाख बीस हज़ार, तीन हज़ार चार सौ प्लस पचास प्लस नौ। इसी तरह के लिखने के रूप को क्या कहते हैं हम? विस्तरित रूप यानी विस्तारित रूप में कहते हैं। तो ये क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो दे रखा है, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे की अनुवर्ती संख्या बताइए। की अनुवर्ती संख्या बताइए। इस तरह का क्वेश्चन मैंने बहुविकल्पीय में कराया था, अगर वहाँ आप समझ गए होंगे तो आपके लिए बहुत आसान है ये क्वेश्चन। अनुवर्ती संख्या मैंने बताया था आप लोगों को क्या करना रहता है। ऐसी संख्या जिसमें एक जोड़ने के बाद जो भी संख्या मिलेगी उस संख्या को अनुवर्ती संख्या कहेंगे। यानी जो भी संख्या दे रखी है उसकी अगली संख्या यानी नेक्स्ट संख्या जो होगी वही अनुवर्ती संख्या कहलाएगी। बात वही है, आप प्लस एक जोड़िए या ये बात कहिए कि अगली संख्या जो होगी, तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में अगर एक ऐड करते हैं तो कितना बन जाएगा?
दस हज़ार बन जाएगा। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन हम करेंगे। अभाज्य संख्या किसे कहते हैं? क्या है अभाज्य संख्या किसे कहते हैं? मैंने ये भी क्वेश्चन बताया था, मैं फिर से बता दे रहा हूँ आप लोगों को, अति लघुत्तरीय में लिखने के लिए आता है ये। तो अभाज्य संख्या ऐसी संख्या, ऐसी संख्या जो एक से या स्वयं से, ऐसी संख्या जो एक से या स्वयं से विभाजित हो, क्या हो? विभाजित हो यानी डिवाइड हो, तो ऐसी संख्या क्या कहलाएगी? अभाज्य संख्याएं कहलाएंगी। जैसे, जैसे कौन सी संख्या? दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, डॉट डॉट। इसमें क्या है, आप क्वेश्चन में दिख रहा होगा आपको, दो खुद से ही डिवाइड होगा, एक से डिवाइड होगा या तो दो से डिवाइड होगा। इसी तरह तीन भी या तो एक से डिवाइड होगा या तो तीन से, एक से डिवाइड होगा तो पाँच से, यानी खुद से ही डिवाइड होगी या तो फिर एक से डिवाइड होगी। ऐसी संख्या क्या कहलाएगी? अभाज्य संख्या कहलाएगी। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, चार हज़ार चार सौ सत्तासी गुणे एक हज़ार आठ का गुणनफल ज्ञात कीजिए। क्या करना है? गुणनफल ज्ञात कीजिए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इस तरह के भी क्वेश्चन सिंपल सिंपल आ जाते हैं। तो इसको हम कैसे करेंगे? चार सौ सत्तासी गुणे एक हज़ार आठ, जो चार सौ सत्तासी को चार सत्तासी लिख देते हैं, एक हज़ार आठ को हम अलग-अलग तोड़ करके लिख सकते हैं, एक हज़ार प्लस आठ। इस तरह से क्या होगा, आसानी हो जाएगी कैलकुलेशन में। तो चार सौ सत्तासी का जब एक हज़ार में गुणा करेंगे क्या हो जाएगा, तीन शून्य बढ़ जाएगा, यानी चार लाख सत्तासी हज़ार हो जाएगा, प्लस फिर चार सौ सत्तासी का आठ से गुणा होगा, एक बार इसका एक हज़ार में, एक बार आठ में, तो चार हज़ार चार लाख सत्तासी हज़ार ये प्लस आठ का मल्टीप्लाई करेंगे, आठ सत्ते छप्पन, पाँच बचा, आठ अठाई चौंसठ और पाँच इकसठ, छः बचा, आठ चौक बत्तीस और छः अड़तीस, यानी तीन हज़ार आठ सौ सोलह। इन दोनों को ऐड कर देंगे, छः ज़ीरो छः एक ज़ीरो एक आठ ज़ीरो आठ आ जाएगा, तीन का सात में तीन सात दस, कैरी एक, आठ एक नौ और चार, यानी कितना आ गया, चार लाख नब्बे हज़ार आठ सौ सोलह, यानी हमारा आंसर यही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, दो सही एक बटे तीन प्लस चार सही एक बटे तीन को हल कीजिए। इस तरह का भी मैंने क्वेश्चन कराया था, बहुत सिंपल होता है ये क्वेश्चन। इसमें क्या करना रहता है, पहले इनको मल्टीप्लाई करते हैं इन दोनों को, फिर जो भी मल्टीप्लाई करने के बाद आता है आंसर में जो दे रखा है उससे ऐड कर देते हैं। तो तीन गुणे दो, ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएगा, प्लस आंसर में एक दे रखा ऐड हो जाएगा, डिवाइड में तीन ही रहेगा, प्लस इसी तरह से चार गुणे तीन प्लस अंश में एक अपान थ्री। क्या करेंगे, तीन दूना छः प्लस वन सात हो जाएगा, यानी सात बटे तीन प्लस चार तीन बारह प्लस वन यानी तेरह बटे तीन। इन दोनों को जोड़ देंगे, तेरह और सात क्या हो जाएगा, बीस बटे तीन। फ्रैक्शन में कर लेते हैं, तीन का जाएगा सिक्स बार, तीन छः अट्ठारह यानी छः बचेगा कितना दो, यानी दो बटे तीन। तो छः सही दो बटे तीन हमारा आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, पाँच बटे छः व दो बटे तीन में कितना अंतर है? क्या दे रखा है, पाँच बटे छः व दो बटे तीन में कितना अंतर है। इसको कैसे निकालेंगे हम, बहुत सिंपल है, अंतर पूछ रखा है तो कुछ नहीं, सब्ट्रैक्ट करना है यानी घटाना है, पाँच बटे छः माइनस दो बटे तीन। बस इसमें क्या करना है, एलसीएम लेना है, तीन और छः का एलसीएम लेंगे, तीन एक कम तीन, तीन दुनाई छः, दो से जाएगा एक बार, दो एक कम दो यानी तीन दुनाई छः। एलसीएम कितना आ गया छः, छः का छः में डिवाइड होगा एक आएगा, अंश में जो भी है उससे गुणा कर देंगे यानी पाँच गुणे एक माइनस तीन का छः में डिवाइड करेंगे दो आएगा यानी दो गुणे दो, तो क्या आ जाएगा पाँच माइनस चार बटे छः यानी एक बटे छः। यही इसका डिफरेंस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छः, सम भिन्न किसे कहते हैं? क्या है, सम भिन्न किसे कहते हैं?
ये भी क्वेश्चन मैंने कराया था, इस तरह क्वेश्चन बताया था मैं समभिन्न किसे कहते हैं ऑब्जेक्टिव में। ऐसा भिन्न, ऐसा भिन्न जिसमें, ऐसा भिन्न जिसमें अंश हर से छोटा होता है, क्या होता है? छोटा होता है। जैसे एग्जाम्पल ले लो, जिसमें अंश हर से छोटा होगा, यानी अंश दो दे रखा है तो हर चार दे रखा है, अंश तीन दे रखा है तो हर सात दे रखा है। कहने का मतलब ये है कि अंश हमेशा वैल्यू जो होगी वो छोटी होगी हर से, तो ऐसी भिन्न को हम क्या कहेंगे? समभिन्न। Next question, question number seven, विषम भिन्न किसे कहते हैं? यह भी मैंने कराया था। विषम भिन्न किसे कहते हैं? इस तरह क्वेश्चन मैंने ऑब्जेक्टिव में कराया था। ऐसा भिन्न जिसमें अंश हर से बड़ा हो या बराबर हो, दोनों कंडीशन होगी, या तो अंश हर बराबर होंगे या अंश बड़ा हो हर से। जैसे सात बटे तीन, यहाँ पे क्या है, अंश बड़ा है हर से, चार बटे दो, तीन बटे तीन बराबर हो गया दोनों में, ग्यारह बटे दो, इस तरह के एग्जाम्पल आएंगे इसके अंदर। तो सम भिन्न होते हैं जिसमें अंश हर से छोटा होता है, विषम भिन्न होते हैं जिसमें अंश हर से बड़ा होता है या बराबर होता है, दोनों कंडीशन हो सकती है। Thank you for watching this video.